माजी प्रखंड में पंचा चुनाओं में वोटरों का उतसाह देखते ही बन रहा है लोग भारी संख्या में वोट डालने पहुँच रही हैं चपरा में महिलाओं में वोट देने को लेकर खासा उतसाह देखने को मिल रहा है एक ऐसी ही महिला वोटर उमर और बढ़ापे को मात देकर वोट डालने बूत पर पहुँची 119 साल की महिला मतदाता अपने मत का अधिकार समझते हुए मतदान केंदर पर पहुँची और वोट डाला वहीं दूसरी तरफ मतदान के बीच माजी प्रखंड कारले पर रिजर्व में रखे गए मतदान कर्मियों ने विवस्था पर सवाल खड़ा करते हुए हंगामा किया हंगामा कर रहे मतदान कर्मी प्रखंड कारले पर लचर विवस्था का आरूप लगा रहे थे उनका कहना था कि प्रखंड मुख्याले पर उन्हें तीन दिन से बैठा कर रखा गया है जहां उन्हें मूल भुद सुविधाय उपलब्द नहीं करा गई पीने का पानी शोंचालाए और बैठनी के कोई उपयुक्त विवस्था नहीं रहने से उन्हें काफी परेशानी हुए हम लोग को अटेंडेंस जो है 27 तरीक से कंटिन्यू हम लोग ड्यूटी में है चोविशावर उसके बाद भी हम लोग को अप्सेंट कर दिया गया है और आज तक हम लोग ड्यूटी में तैनात है शीटिन अब यह जा रहा है और अभी तक हम लोग का अटेंडेंस नहीं बना उचेटी मिली हम लोग को अब रिजर्ब पाटी से हैं और फिर भी हम लोग के साथ अपसेंट कर दिया गया और अपसेंट करने के बाद से तमान तरह के वहाँ पे जो भी हम लोग कर रहे है तो कर दिया गया है ब्लोक बड़ाय के लिया थे लिए हम लोग आये थे सुचना मिला था कि दियाया भाइब आए थे हम लोग लेटर मिला थे लोग बार आएगी चला इनलगे पैसा कि देखा रहा हुआ जिला नेंतरन कक्षu से मिली रिपोर्ट के मताबिक पांच बजे तक 59 प्रतिशत महिलाएं और 26.96 प्रतिशत पुरुष वोट डालने पहुंचे पंजाब के इसलिए टीवी के लिए छपरा से रंजीत की रिपोर्ट